नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। मरना मारना तो अंत का नाम होता है, असली युद्ध भाषा के स्तर पर लड़ा जाता है, अभिव्यक्तियों के स्तर पर। भारत और पाकिस्तान में तनाव का माहौल है। अगर आपने दोनों देशों के आधिकारिक बयान को पढ़ा होगा तो तनाव दिखा होगा कि असैन्य कार्रवाई थी, लेकिन जैसे ही आप media को देखने लगते हैं दोनों देशों को, तो वह नफरत से होते हुए युद्ध और युद्ध की संभावनाओं तक पहुंच जाता है। इसी विषय पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए हैं मीडिया विश्लेषक विनीत कुमार। तो विनीत कुमार, पहला सवाल यही है कि जब कोई एक एंकर कहता है कि तुम कुर्ता पैजामा पहन करके ये बात कर रहे हो कि सेना नहीं जानी चाहिए, लड़ाई नहीं होनी चाहिए, क्या तुम पुलवामा घटना के बदला नहीं लेना चाहते हो? और पलट कर आप ये कहते हैं कि दुख उसे होता है जिसके परिवार से कोई सेना में होता है और उसकी हत्या हो जाती है। और एक तीसरा पक्ष ये होता है कि नहीं, घटना हुई थी, चालीस सैनिक मरे हैं, इंसाफ होना चाहिए। इन तीनों परिस्थितियों में लेकर के एक पक्षधरता बनाने की कोशिश की जाती है। आपको क्या लगता है कि media को कैसे संवाद करना चाहिए इस माहौल में?
हाँ, शुक्रिया अजय, बहुत ही गंभीर मसले पर आपने बातचीत की शुरुआत की है। इसमें दो तीन पहलू हैं। पहली बात तो ये कि युद्ध जो है वो दो देशों के की सेना और उनकी पूरी रणनीति के तहत लड़ी जाएगी, अगर लड़ी जाएगी तो, और उसकी पूरी तैयारी होती है, उस पर पूरा विश्लेषण होता है। लेकिन अगर आप media खासकर समाचार चैनलों पर गौर कर रहे होंगे तो कोई तैयारी नहीं है। अगर कहा जाए कि इनके media कवरेज को लेकर क्या तैयारी, पहला सवाल तो ये होना चाहिए कि जो war जोन है जिन जिनको घोषित किया गया है, बताया गया, उस पर कितने चैनलों के रिपोर्टर्स, कॉरेस्पॉन्डेंट जो war जोन को कवर करते हैं, war कॉरेस्पॉन्डेंट मौजूद हैं। आप पाएंगे कि कहीं से भी आपको ऐसे विंडो स्क्रीन पर नहीं दिख रहे हैं जिसमें किसी चैनल का कोई रिपोर्टर, एंकर, स्टार एंकर बता रहे हो कि मैं इस जगह पर हूं और यहां से मैं ये रिपोर्टिंग कर रहा हूं। वो कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये बहुत ही लागत का मामला है, इस पर बहुत खर्च है, इस पर बहुत रिस्क है और अपने को जान जोखिम में डालने वाली बात है। चैनल को इसके लिए बहुत सारे रिसोर्सेज जुटाने होंगे। और आपको याद होगा पिछले छः सात साल में एक चैनल के साथ ये घटना हुई कि उनसे पूछा गया ऑफिस में कि आप ये स्थिति है, हम अपने क्रू को बचाएं या खुद को बचाएं। उन्होंने कहा कि क्रू को बचाओ, यानी आप हमारे जो रिसोर्सेज हैं, कैमरा बाकी सारे इनपुट्स हैं, उसको बचाओ। और ये खबर इंटरनेट पर मौजूद है और उस वक्त फेक न्यूज़ का इतना आ, इतनी चर्चा भी नहीं थी। लिहाजा कहने का मतलब ये है कि आप जो पूरे हिंदुस्तान को और pakistan media भी उधर वही कर रहे हैं कि एक जो जज्बात पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि बहुत ही झूठे तरीके से और गलत तरीके से है।
इसका क्या असर होगा जनमानस पर, इसका अंदाज़ा अभी न्यूज़ चैनलों को नहीं है, क्योंकि न्यूज़ चैनल जो खबरों का प्रसारण करते हैं उसके बाद ये बताते नहीं हैं कि उस पर सामाजिक प्रभाव क्या पड़ रहा है, मनोवैज्ञानिक असर क्या पड़ रहा है। लेकिन इसके जो सबसे खतरनाक पहलू निकल कर आते हैं वो ये कि भारत के लोग पाकिस्तान जाकर युद्ध नहीं लड़ेंगे, लेकिन भारत के लोग भारत के भीतर पाकिस्तान खोजेंगे और अपने ही नागरिकों को दुश्मन बनाकर उस पर शक करेंगे, उनकी मॉब लिंचिंग करेंगे, उसकी हत्या करेंगे, इंटरनेट पर उसको ट्रोल करेंगे। और यही हो रहा है। भारत के भीतर पाकिस्तान खोजने का मतलब ये है कि जो न्यूज़ चैनलों से अलग राय रखता है, जो न्यूज़ चैनलों की तरह एकदम युद्ध हो जाना चाहिए वाली स्थिति में बात नहीं करता है, ठहर कर सोचने की बात करता है, मान कर ये चला जा रहा है कि वह पाकिस्तान के पक्ष में खड़ा है। लेकिन जो आप तीसरी स्थिति वाली बात कर रहे हैं, जिसकी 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 संख्या और जिसका क्षेत्र सबसे ज़्यादा है, भारतीय जनमानस, सामान्य भारतीय जो है वो इसी तरह से तर्क के स्तर पर सोचता है, उसके सोचने की ज़मीन इंसानियत है, वो बुनियादी तौर पर जानता है कि एक परिवार से किसी व्यक्ति के गुजर जाने का क्या मतलब होता है, वो दक्षिण हो, वो वाम हो, सेंटर हो, सवाल सिर्फ विचारधारा का नहीं है, सवाल उस उन्माद का है जो media पैदा कर रहा है। और दुर्भाग्य से इस उन्माद से पूरा लोकतंत्र जो है वो खतरे में है। तो हमारा देश युद्ध के खतरे से कम और इस तरह के media द्वारा पैदा किए गए उन्माद से ज़्यादा खतरे में है।
वो उन्माद आपको लगा कि जैसे ही विंग कमांडर abhinandan की खबर आई, वो पाकिस्तान से चीज़ें आने लगी, उनको दिखाया जाने लगा, उस उन्माद में कुछ परिवर्तन आपको दिखा कि वैसे ही चल रही हैं चीज़ें?
हाँ, परिवर्तन ऐसा हुआ कि उसके बाद दो स्थिति बनी। एक कि media या तो ठंडा पड़ गया, ठंडा इसलिए पड़ गया कि उसमें उन्माद पैदा करने और भड़काने वाले तत्व नहीं रह गए। वो पूरी बातचीत, हालांकि वो अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति कूटनीति का हिस्सा है जो कि पाकिस्तान ने किया और imran khan जो वहाँ के प्रधानमंत्री उनके पूरे बयान में दिखा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई हृदय परिवर्तन का मामला है, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि बहुत ही मानवीय पक्ष है, मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि जो एक अंतर्राष्ट्रीय रणनीति के तहत जो किया जाना चाहिए पाकिस्तान ने वो किया। इसका मतलब ये हुआ कि आप जो एक उबाल पैदा कर रहे थे, आप जो एक झूठ मूठ का एक भारतीय दर्शकों को, भारतीय पाठकों को भड़काने का काम कर रहे थे, उसकी गुंजाइश बहुत खत्म हो गई। लिहाजा आप देखेंगे कि abhinandan के जो को लेकर के जो कैप्टन abhinandan को लेकर के जो घटना हुई, उसके बाद या तो वो ठंडे पड़ गए या इसको स्किप कर दिया, ऐसा किया कि जैसे कोई घटना नहीं हुई और फिर पीछे सर्जिकल स्ट्राइक वाले घटने पर टिके रहे। यानी उनकी पूरी स्टोरी लाइन अभी भी वही बरकरार है कि घुस कर मारो, पाकिस्तान पराजित हुआ, और ये पूरे घटनाक्रम और पाकिस्तान के फैसले को ये कह रहे हैं कि वो पूरी तरह से विफल रहे हैं और भारत का जो है का जो है हाथ मजबूत हुआ है। जबकि दिलचस्प ये है कि भारत सरकार खुद मान रही है, गृह मंत्रालय खुद मान रहा है कि वो इन सारी स्थितियों पर वो विचार करेंगे। और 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 देखिए कितना दुर्भाग्यपूर्ण है कि 300 लोग मारे गए, 350 लोग मारे गए, उनके पास कोई सूत्र नहीं है।
आपको अगर भारत सरकार पर यकीन नहीं है, आपको भारत सरकार के अलग अलग मंत्रालयों पर यकीन नहीं है, जो आधिकारिक बयान देने वाले संगठन संस्थान है उस पर यकीन नहीं है, तो आप कुछ तो सोर्स बताएंगे ना, कुछ तो सूत्र बताएंगे ना। पाकिस्तान की सरकार और वहाँ का media कह रहा है कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। तो कुल मिलाकर स्थिति यह है कि ना इनके पास तथ्य है, इन media के पास जिसको कारोबारी media कह रहे हैं, ना इनके पास सूत्र हैं और ना ही इनके इनके कॉरेस्पॉन्डेंट, इनके रिपोर्टर जो है वो वहाँ पर पहुँच करके कुछ करने की स्थिति में है। तो ये पूरे जीरो कॉस्ट में, शून्य लागत में पूरे हिंदुस्तान की आबादी को ज़बरदस्ती बरगलाने का काम कर रहे हैं और उन्हें लगता है कि युद्ध हो जाना चाहिए।
एक और चीज़ देखिए कि विचार और तथ्य दोनों बदलते हैं जैसे जैसे हम भाषाओं का उसमें जिस लिहाज से उसका उपयोग करते हैं। आपने हेडिंग भी देखी होगी न्यूज़ चैनलों की, गरजा हिंदुस्तान, कांप गया पाकिस्तान, डर के मारे बातचीत चाहता है पाकिस्तान, ऐसी हेडिंग मिलती है। और जिसने जो सोच लिया कि पक्षधरता क्या उसकी है, उस हिसाब से वो बदलता रहता है चीज़ों को। तो ये किस तरीके से युद्ध के समय प्रभावित करती हैं चीज़ें?
देखिए, युद्ध तो बहुत बाद की स्थिति आती है, बल्कि मैं कहूँगा आपके ही इंट्रो से निकल कर आया कि युद्ध तो किसी दो देशों के बीच अंतिम स्थिति है, लेकिन उसके पहले की जो स्थितियां होती है वो कम भयानक नहीं होती है। न्यूज़ चैनलों ने इस देश में भाषा के स्तर पर युद्ध को डिक्लेयर कर दिया है। मतलब अगर मैं किसी मेटाफर में ना कहूँ, किसी रूपक में ना कहूँ, तो न्यूज़ चैनलों ने 25 दिन, एक महीना पहले ही एक तरह से डिक्लेयर कर दिया है। पिछले 25 दिन का अगर आप कवरेज देखेंगे, जितने बड़े चैनल हैं, जितने बड़े चेहरे हैं और प्राइम टाइम में जो मौजूद होते हैं, उनके जो स्पेशल प्रोग्राम हैं और कवरेज हैं, उसमें आप देखेंगे कि भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध जारी है, जबकि उनके पास कंटेंट कुछ नहीं है। तो भाषा के स्तर पर अगर इन चैनलों पर गौर करें तो आप देखेंगे कि भाषा युद्ध के पक्ष में तो सिर्फ नहीं है, बल्कि उस समझदारी के खिलाफ है, उस आईक्यू लेवल के खिलाफ है जो एक व्यक्ति को नागरिक बनाए रखता है। तो इन चैनलों ने पिछले 20-25 दिनों में जो कवरेज किया है उससे नागरिकता को छीनने का काम किया है। वो नागरिक जो पढ़ लिख कर समझदारी से रोज जद्दोजहद करके खड़ा हो रहा है, जिसके पीछे पीछे एक विवेक काम करता है, उसे पता है कि रोज़ की ज़िंदगी कितनी मुश्किल है, इन न्यूज़ चैनलों ने उस विवेक पर हमला किया है और इन media चैनलों का, इन न्यूज़ चैनलों का दरअसल भारतीय जनमानस, नागरिक नागरिकता और उसके विवेक पर हमला है, जो कि वो भाषा के जरिए कर रहे हैं।
अब बहुत सही बात कही आपने। हम टीआरपी के बारे में बात करते हैं, बाजार के बारे में बात करते हैं, लेकिन और हम पढ़ाई का मतलब ये समझते हैं कि उसका मतलब होता है जान लेना, उसका मतलब होता है सूचनाओं से लैस हो जाना, एक नौकरी पा लेना। हम कभी ये नहीं समझते हैं कि भाषाएं बहुत महत्वपूर्ण खेल खेलती हैं, वो कैसे बदलती हैं चीज़ों को। आपको लगता है कि पत्रकारिता में इस भाषा के स्तर को लेकर के, उस समझदारी और संवेदनशीलता को लेकर के कोई कठोर कदम उठाया जा रहा है या कुछ करने की कोशिश की जाती है कि नहीं ये बैरियर बनाना चाहिए इस पे?
आ, आप अगर न्यूज़ चैनलों की पूरी कार्रवाई को देखेंगे तो सबसे पहले इन चैनलों ने भाषा को ख़त्म किया है, बल्कि भाषा की हत्या की है। और भाषा की हत्या करने की दो तीन वजह, आपने टीआरपी की चर्चा की, इस देश में 700 से ज़्यादा चैनल है और 50 चैनल भी नहीं है जिनको ठीक से टीआरपी से लेना देना है। इससे साफ होता है कि ये सारे चैनल जो है वो टीआरपी के लिए नहीं चल रहे हैं, वो विज्ञापन के लिए नहीं चल रहे हैं। उनके चलने के दूसरे तीसरे चौथे कारण हैं, उनका मदर बिजनेस कोई और है और उस मदर बिजनेस में जो झोल है उसको कवर अप करने के लिए एक सेफ्टी वॉल्व, सुरक्षा कवच के तहत तहत जो है वो media के धंधे या पेशे में है। लेकिन इन इन सारी बातों के संदर्भ में अगर आप देखें तो भाषा मार मारने का मतलब क्या हुआ? आप भाषा को क्यों ख़त्म कर रहे हैं या भाषा के जरिए ही सारे माहौल को क्यों बना रहे हैं? क्योंकि आपके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। आप 20 दिन के कवरेज में मुझे बताइए कि इन चैनलों ने सूचना के स्तर पर भारतीय दर्शकों और पाठकों को क्या दिया, इन्फॉर्मेशन कहाँ है? पत्रकारिता के मैं विचारधारा को अगर मैं अलग भी कर दूं तो मैं ये कहूँगा कि आप अगर media के पेशे में तो आपका जो जो मुख्य काम है, बल्कि मैं आपको कहूँ कि आपका जो मुख्य धर्म है, रिलीजन है, वो कम्युनिकेशन है, वो संचार है और ये संचार पूरी तरह सूचना पर आधारित है। ये चैनल, ये अखबार सूचना देने का काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि एक यूफोरिया पैदा कर रहे हैं और ये यूफोरिया जो है वो भाषा के जरिए पैदा हो रहा है और लग रहा है कि रोज़ नए नए तरह की भाषा, नई नई तरह के टैगलाइन, नई नई तरह के स्लग और सुपर लगाए जा रहे हैं, लेकिन दरअसल बहुत ही सीमित शब्दों में, सात आठ सौ शब्दों में ये चैनल media इंडस्ट्री चल रही है और बड़े स्तर की जो भाषा है उसकी हत्या हो रही है।
इस समय यह भी देखने को मिलता है उन्हीं भाषाओं को पढ़ने पर, जैसे मैंने आपको कुछ हेडिंग सुनाया, कि वो जो मर्दाना प्रवृत्ति है वो बहुत खुल करके सामने आती है। लगता है कि समाज केवल मर्दाना प्रवृत्ति पे चलता है। वो जो एक संवेदनशीलता या एक विनम्रता होनी चाहिए जो एक मतलब स्त्री में होती है, आपको लगता है कि युद्ध की बात, मतलब युद्ध की संभावनाओं तक पहुंचने की कोशिश भी ये है कि हम मर्दाना बहुत ज़्यादा हैं।
अकादमिक दुनिया में बल्कि कुछ साल पहले भी आ, कुछ ब्लॉगरों ने इस तरह की पोस्ट लिखी थी कि अगर न्यूज़ रूम में महिलाओं की संख्या बढ़ जाए, मतलब स्त्री महिला media कर्मी हो तो शायद न्यूज़ रूम की भाषा बदल जाएगी। और उस वक्त हमें एक स्तर पर यकीन भी हुआ था और स्त्री भाषा करके अलग से एक पूरा अध्ययन किया गया और बताया गया कि अगर इस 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 इस, इस संवाद के लिए स्त्री भाषा का प्रयोग किया जाए तो वो अलग होगा। लेकिन ये कहना पड़ेगा और ये कहना दुर्भाग्यपूर्ण है कि प्राइम टाइम के स्लॉट में जो सात से दस का समय है उसमें आप देखें कि कई बड़े चैनलों पर जो जो एंकर हैं वो महिला एंकर हैं, लेकिन उनके सिर्फ महिला हो जाने से, अव्वल तो मैं भाषा को इस तरह से अभी यहाँ जेंडर डिवीजन नहीं करना चाहूँगा, लेकिन आप अगर देखिए कि उनकी भाषा और एक पुरुष एंकर की भाषा, उन दोनों में बुनियादी फर्क नहीं है। इसके पीछे एक तर्क ये हो सकता है कि जो बोला जा रहा है स्क्रीन के सामने जो बोल रहा है, क्या वही भाषा तय कर रहे हैं?
क्या वही स्ट्रैटेजी रणनीति तय कर रहे हैं? न्यूज़ रूम की पूरी जो गतिविधि है वही तय कर रहे हैं, या फिर वो सिर्फ उसके प्रेजेंटर हैं, उसके प्रस्तोता हैं, तय करने वाले कोई लोग, कई कोई और लोग हैं। अगर तकनीकी रूप से देखें तो आउटपुट के लोग क्या, क्या तय कर रहे हैं, इनपुट के लोग क्या, क्या तय कर रहे हैं, एडिटोरियल उनका टेक क्या है, डेस्क के लोग क्या तय कर रहे हैं, ये सारे लोग उस चैनल और कार्यक्रम की भाषा को तय करते हैं। लेकिन हुआ क्या है कि पूरी इंडस्ट्री को इतना व्यक्ति प्रधान कर दिया गया है, इतना चेहरे पर फोकस कर दिया गया है कि हमें लगता है कि इस चेहरे को आ, इस इंडस्ट्री को आठ दस चेहरे ही चला रहे हैं। और अगर मैं ऐसा सोच रहा हूं, अगर आप ऐसा ऐसा ही निर्णय जो दर्शक लेते हैं उनको मान के चलते हैं कि यही चेहरे चैनल को चलाते हैं, तो वह एक सतही समझ है। दरअसल ये बहुत ही संगठित तरीके से, बहुत ही सुनियोजित तरीके से, भारी लागत लगा करके इस तरह से प्रस्तुति और इस तरह की भाषा इस्तेमाल की जा रही है। और जब ऐस इस तरह से सुनियोजित ढंग से भाषा इस्तेमाल की जा रही है और हमारे सामने जो सामग्री पेश की जा रही है उसमें स्त्री या महिला एंकर और पुरुष एंकर का सवाल पीछे हो जाता है, बल्कि वो प्रवृत्ति हावी हो जाती है। और यहाँ पर मैं आपका आपसे बिल्कुल सहमत हूँ कि ये प्रवृत्ति मर्दाना प्रवृत्ति है, ये कुचलने वाली प्रवृत्ति है, ये कब्जा जमाने वाली प्रवृत्ति है, ये बहुत ही एक तरह से दबदबे और वर्चस्व की भाषा वाली प्रवृत्ति है। तो ये न्यूज़ रूम में जो वर्चस्व की भाषा है वो पूरी तरह से भारतीय समाज में फैलाने का काम किया जा रहा है। इसलिए आप देखेंगे कि एक एक दर्शक किसी भी वर्ग से आ रहा है, किसी भी समुदाय से आ रहा है, अगर उसकी उपस्थिति सोशल media में देखिए और उसकी भाषा देखिए तो ये न्यूज़ एंकर की भाषा से बिल्कुल अलग नहीं है। मतलब हर दूसरा नागरिक और पाठक जो है एक ऐसा ऐसा साधन और सहारा चाह रहा है जो कुचलने का काम करे, यानी न्यूज चैनलों के जो वर्चस्ववादी प्रवृत्ति है उसकी प्रैक्टिस वो कर सके।
निष्पक्षता का खेल कभी समझ में नहीं आता। हम हम अंत में यही पहुँचते हैं कि दे, देश से भी बढ़ कर के कि वो सार्वभौमिक जो मानवीय मूल्य होते हैं उसकी पक्ष लेकर के एक बात की जाए। और वहाँ पर हम देखते हैं कि शांति एक तरह का साध्य है, एक अंतिम पहलू दिखता है, और युद्ध तो एक तरह का साधन। इनके बीच जो बाइनरी बना करके पक्षधरता बनाने की कोशिश की जाती है कि आप शांति के पक्षधर हैं, आप युद्ध के पक्षधर हैं, यह media के तौर से किस तरह से नफरती समाज पैदा करता है, कैसे?
अव्वल तो अजय, जो निष्पक्षता जिस संदर्भ में media इस्तेमाल करता आ रहा है वो एक पाखंड है। जिस देश में करोड़ों लोग भूख से मर रहे हों, गरीबी से मर रहे हों, सामाजिक स्तर पर उनके साथ भेदभाव हो रहा है, एक पत्रकार को समझाना पड़ेगा कि आप निष्पक्ष रहेंगे या नहीं रहेंगे। एक पत्रकार की पक्षधरता बिल्कुल घोषित होनी चाहिए और घोषित है कि वो हर उस व्यक्ति के साथ, वो हर उस परिस्थिति के साथ, हर उस घटना के साथ होगा जो मानवीय मूल्यों के खिलाफ जाते हों, जो भारतीय संविधान के खिलाफ जाते हों। <coughs> एक पत्रकार के लिए चीजें बिल्कुल स्पष्ट है कि जिसके साथ अन्याय हो रहा है, जिसके साथ जुल्म ढाए जा रहे हैं, वो उसके पक्ष में खड़ा होगा।
और ये बात कोई थोथी बात नहीं है, ये बात कोई सैद्धांतिक स्तर की बात नहीं है। पत्रकारिता की पूरी बुनियाद ही इसी चीज पर टिकी हुई है कि जो हाशिए के लोग हैं, जिनके साथ अत्याचार हुआ है, जिनके साथ गैर बराबरी हुई है, संवैधानिक प्रावधान के तहत जो बराबरी की बात की गई है वो अभ्यास में, प्रैक्टिस में नहीं है, पत्रकार उसके साथ खड़ा होगा। लेकिन अगर आप कह रहे हैं निष्पक्ष हैं तो निष्पक्षता को आप दरअसल अकर्मण्यता में तब्दील कर देना चाहते हैं कि हम कुछ नहीं करेंगे। हम इसलिए कुछ नहीं करेंगे क्योंकि हम प्रोफेशनल हैं, ये झोल है, और तब भी वो निष्पक्ष नहीं है। ये कहना पड़ेगा कि पिछले कुछ सालों से मुख्य धारा का media, कारोबारी media, बिजनेस करने वाला media सत्ता के साथ खड़ा है, और सत्ता के साथ खड़ा होने के कारण उसकी भाषा सत्ता की भाषा हो गई है, और सत्ता की भाषा का मतलब कुचलने की भाषा, दबाने की भाषा, डिक्टेट करने की भाषा हो गई है। इसीलिए वो media दिखता है, लेकिन उसकी पूरी गतिविधि, उसका रवैया सत्ता के बहुत करीब है।
इस दौरान मेन स्ट्रीम media को एक आप media आलोचक और मीडिया विश्लेषक के तौर पर किस तरह देखते हैं? मतलब अंततः
मैं इसे लोकतंत्र के खतरे के रूप में देखता हूँ और अफसोस के साथ ये बात जोड़ना चाहता हूँ कि कारोबारी media लोकतंत्र के नए खलनायक के रूप में उभर रहा है। इसने नागरिकता को, लोकतांत्रिक जड़ों को कमज़ोर करने का काम किया है और एक नागरिक को दूसरे नागरिक के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश की है। आप जिस बाइनरी की बात कर रहे हैं, आज हमारी बाइनरी हिंदुस्तान और पाकिस्तान है और ये दायरा बहुत बड़ा है और भारतीय जनमानस आमतौर पर अगर देश और दूसरा, इन दोनों के बीच की स्थिति बनती है तो वो देश को अनिवार्यता चुनता है, वो देश के पक्ष में होता है। आज पाकिस्तान का मामला अगर थोड़ी देर के लिए टल जाता है या बहस के केंद्र से हट जाता है तो media यहाँ रुकेगा नहीं, वो एक दूसरी बाइनरी खड़ा करेगा। media एक ऐसा मशीन है जो हर दिन नया नया दुश्मन पैदा कर रहा है। वो कभी भाषा के नाम पे दुश्मन पैदा कर देगा, कभी धर्म के नाम पर पैदा कर देगा, कभी समुदाय के नाम पर पैदा कर देगा, कभी अकादमिक गैर अकादमिक के नाम पर पैदा कर देगा, कभी सवाल करने वाले को वो देश के खिलाफ खड़ा कर देगा। तो media एक ऐसी मशीन के रूप में काम कर रहा है जिसमें दुश्मन पैदा किए जा रहे हैं। और वो कौन दुश्मन है? <coughs> वो इसी देश के, एक ही देश के दो नागरिक में एक दुश्मन और एक उसके साथ का है। जो media के पक्ष में है, जो उस कारोबारी media के अनुसार व्यवहार करता है, वो इस देश का नागरिक करार दिया गया है उस कारोबारी media के जरिए, और जो उसके खिलाफ है, खिलाफ भी नहीं कहूँगा, असहमत है, अपनी समझ से काम करता है, वह इस देश के खिलाफ करार दिया गया है। ये कम शर्म की बात है कि देश का एक बड़ा चैनल जिसका अंग्रेजी नेटवर्क रहा और अब वो हिंदी में आया है, उसके एंकर बीच में खड़े हैं और एक अपने पक्ष में रख रहे हैं स्पीकर को, पैनलिस्ट को, और एक अपने विपक्ष में रख रहे हैं, और ये मान कर चल रहे हैं कि वो स्वयं स्वयंभू जो हैं वो सबसे श्रेष्ठ हैं, वो एक महान आत्मा है। इस तरह की पत्रकारिता होगी इस देश में कि आपसे अगर मैं असहमत हूं तो आप मुझे दुश्मन की तरह व्यवहार करेंगे, यानी विपक्ष में होना दुश्मन हो जाना है। इसलिए <coughs> ये मसला, ये सवाल सिर्फ भारत और पाकिस्तान के बीच के युद्ध का नहीं है। ये मसला रोजमर्रा के जीवन में जो मेन स्ट्रीम media नए नए दुश्मन पैदा कर रहा है, उस पर गंभीरता से सोचने की जरूरत है। मैं इसमें अजय एक बात जोड़ना चाहूंगा, मैं फिर दोहराता हूं कि भारत और पाकिस्तान के बीच अगर युद्ध होंगे तो वो भारतीय सेना और पाकिस्तानी सेना के बीच होंगे, लेकिन आप सोशल media का रवैया देख लीजिए, जो बात कह रहा है युद्ध नहीं होना चाहिए, उसे मान लिया जा रहा है कि वो भारत के साथ खड़ा नहीं है, यानी उसकी उसकी इंटीग्रिटी पर, उसकी अखंडता पर, उसकी भावना पर सवाल किए जा रहे हैं। और अभी बहुत सारे ऐसे वीडियो आ रहे हैं सोशल media पर जिन जिन वीडियो में भारतीय सेना के परिवार के लोग कह रहे हैं कि आप हमें मत घसीटो इसमें, हम जानते हैं कि एक सेना के परिवार से कोई जाता है तो उसकी क्या स्थिति होती है, उसकी उस, उसको शहादत होती है, वो शहीद होते हैं तो क्या स्थिति बनती है। लेकिन एक मुझे कई बार लगता है कि बहुत ही फैब्रिकेटेड तरीके से, बहुत ही बनावटी तरीके से एक देशभक्ति का गुबार media पैदा कर रहा है और उस देशभक्ति के गुबार में वो अपना बिजनेस कर रहा है, वो अपने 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 निकम्मेपन को, अपने अपने लंपटता को, अपने कम चीज़ों के जानने को, कम पढ़ने को जानने को, कम तर्क को समझने को छुपाना चाहता है, ढकना चाह रहा है। और ये भारतीय दर्शकों और पाठकों को समझना चाहिए कि ये जो मेन स्ट्रीम कारोबारी media है उसने अपने बहुत कमजोरियों को हमारे जज्बात से ढकने का काम किया है। वो जज्बात इस तरह से पैदा कर देता है कि उसके बाद हम मेन स्ट्रीम कारोबारी media की तरफ नज़र उठाकर और सवाल करने की स्थिति में नहीं होते।
शुक्रिया विनीत हमसे बातचीत करने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया अजय।
सच को जानना बहुत मुश्किल है, लेकिन भाषा में जब देखेंगे अभिव्यक्तियों में आप media के, तो अगर आपको नफ़रत के अंश बहुत अधिक दिख रहे हैं और प्रेम, मोहब्बत और शांति के बहुत कम, तो सोचिएगा कि media अपना काम नहीं कर रही है। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.